Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको वन टू ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी angrakha style में baby frock बनाना सिखा रहे हैं। ये देख सकते हैं इसके आर्म होल की शेप भी और नीचे का फ्रिल भी कितना प्यारा हो गया है। इसमें हमने वन मीटर फैब्रिक यूज़ किया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये हमने दो पीस ले लिए हैं योक के लिए, जिसकी लेंथ टेन इंच है और विड्थ इसकी थर्टीन इंच है। इसको हम फोल्ड करके रख लेते हैं। फोर लेयर यहाँ पर इसकी हो गई है। शोल्डर हमें इसका फोर पॉइंट फाइव इंच रखना है और आर्म होल की लेंथ हमें इसकी फाइव इंच रखनी है। ऐसे करते हुए हम इस पर सीधा निशान लगा लेते हैं। यहाँ से हम इसको चकोर कर लेते हैं। आर्म होल में गोलाई कर देते हैं। नेक की चौड़ाई यहाँ पर हमें इसकी टू इंच रखनी है और लेंथ में भी हमें इसके टू इंच रखना है। अब हम इसमें गोलाई कर लेते हैं। आधा इंच फिटिंग का निशान हम इसमें लगा लेते हैं और इसको तिरछा करते हुए ऊपर तक मिला लेते हैं। इससे Frock की फिटिंग बहुत अच्छी आती है। यहाँ से भी हम आधा इंच का निशान इस पर लगा लेते हैं और हल्की सी Frock की गोलाई कर लेते हैं, जिससे ये साइड में से लटकती नहीं है। अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। यहाँ से हमें इसको हल्का सा ढालदार कट कर देना है, क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं, इससे इसकी शेप अच्छी आती है। दोनों पीस यहाँ पर कट गए हैं हमारे। अब हम इसका बैक साइड से थ्री इंच का नेक कट कर देते हैं, जिससे बेबी को नेक गले पहनाने में परेशानी ना हो। ये हमने टू इंच की एक स्ट्रिप ली है और लेंथ में ये फोर इंच की है। इसको हम थ्री इंच बीच से कट कर देते हैं और यहाँ पर रख कर इसको लगा देते हैं। ये हमारा फ्रंट का योक का पीस है। इसको हम ऐसे करते हुए तिरछा इंच टेप रखकर वी शेप का फाइव इंच निशान लगा लेते हैं और इसमें वी शेप में हल्की सी गोलाई हमें नीचे की साइड से करनी है, बाकी ऊपर का नेक हमारा कटा हुआ है। ये देख सकते हैं हल्की सी गोलाई का ये हमारा वी शेप कट कर तैयार हो गया है। ये हमने यहाँ पर रेब की पाइपिंग ली है नेक में लगाने के लिए। ये वन इंच की हमारी चौड़ाई की पाइपिंग है। यहाँ पर दो सीधी पट्टियाँ हमने ले ली है नीचे की डिज़ाइनिंग में लगाने के लिए, जिसकी चौड़ाई वन पॉइंट फाइव इंच है। ये एक पाइपिंग हमने रेब की ले ली है डिज़ाइन में लगाने के लिए, फ्रिल में और आर्म होल में। दो पीस यहाँ पर हमने ले लिए हैं, जिसकी लेंथ थर्टीन इंच है और चौड़ाई में ये ट्वेंटी एट इंच है। अब हमें इसको एक साइड से ऐसे करते हुए फोल्ड कर लेना है और एक साइड में हमें इसमें चुन्नटें डाल लेनी है। यहाँ पर ये हमने डिज़ाइन के लिए एक पीस लिया है, जिसकी लेंथ टेन इंच है और चौड़ाई में ये फोर्टी वन इंच है। हमें यहाँ पर टू इंच पर इस पर निशान लगा देना है और यहाँ पर बिल्कुल कॉर्नर पर इसको मिला देना है तिरछा करते हुए।
अब हम इसकी cutting कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए, यहाँ पर हम इसमें प्लेट्स डाल देते हैं, जिसमें 1.5 इंच का हम अंदर की साइड लेते हैं और इसको बिल्कुल योक के बराबर हम अपने माप के डिज़ाइनिंग फैब्रिक को योक के बराबर माप कर कर लेते हैं। ऐसे करते हुए हमें इसमें प्लेट्स डालनी है। ये हमारा बैक नेक है। बैक नेक पर हम ऐसे करते हुए सिलाई लगा लेते हैं और दूसरी साइड में हमें इसको पलट देना है। यहाँ पर बीच में यहाँ पर हमें इसमें हल्का सा कट लगा देना है। कट लगाते समय ध्यान रखें कि आपकी सिलाई कटे नहीं। सब फैब्रिक इसी के नीचे की साइड को करते हुए हम इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं। अब हम इसको पलट लेते हैं और इसको अंदर की साइड को फोल्ड करते हुए एक सिलाई इस पर लगा देते हैं, जिससे ये अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। ये बैक नेक हमारा बनकर तैयार हो गया है। ये हमने रेब की पट्टी ली है। अब हम इस पर दोनों साइड में इसको लगा देते हैं। इस पट्टी को हमें खींचना नहीं है, ढीला ढीला सा छोड़ते हुए लगाना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक हम इसमें से कट कर देते हैं और इसमें हल्के हल्के से कट हम लगा लेते हैं, जिससे इसकी रेब पलटने में परेशानी नहीं होती है गोलाई। अब हम इस फैब्रिक को अंदर की साइड करते हुए इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं। ये यहाँ पर हमने इसमें सिलाई लगा दी है। बीच से हम इसको नेक को काट कर अलग-अलग कर लेते हैं। ये देखिए, दोनों पीस हमारे कट कर तैयार हो गए हैं। एक्स्ट्रा फैब्रिक अंदर की साइड का हम इसमें से काट देते हैं। ये हमारा फैब्रिक है, ये फ्रंट का पीस है। इसको इस पर ऐसे रखते हुए एक पैर की मशीन की सिलाई लगा लेनी है। अब दूसरी साइड में इसको पलट लेना है। अब अंदर की साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक हम इसका कट कर देते हैं। यहाँ पर इसमें हल्का सा कट लगा लेते हैं। इसके सब हिस्से में हमें हल्का सा कट लगाना है, क्योंकि इसकी गोलाई की शेप है। गोलाई वाले कपड़े में हमें हमेशा अंदर की साइड कट लगाना होता है। एक्स्ट्रा फैब्रिक बाहर का भी हम इसका कट कर देते हैं। ये इतनी पट्टी हमारी इस पर रह गई है। सब फैब्रिक इस पट्टी के नीचे की साइड को करते हुए हम इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा देते हैं, जिससे ये अच्छी तरीके से पलट जाता है। ये सिलाई हमने इस पर यहाँ पर लगा दी है। अब हम इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर लेते हैं और इस पर एक सिलाई लगा देते हैं।
यहाँ से हम इसकी वी शेप बना देते हैं। अब दूसरी साइड का फैब्रिक भी हमें इसका ऐसे ही फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। ये नेक हमारा फ्रंट साइड का बनकर तैयार हो गया है। अब हमने एक पट्टी ली है जिसकी फ्रिल के लिए, जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लेंथ में ये फोर्टी इंच है। इसको हमें डबल कर लेना है और एक कच्ची सिलाई इस पर लगा लेते हैं, जिससे जब हमें इसमें चुन्नट डालें तो हमें परेशानी ना हो। अब हमें इसमें ऐसे करते हुए चुन्नट डालकर इसको पीस को तैयार कर लेना है। इसी तरीके से हमें अपने पूरे फ्रिल में चुन्नट डालकर इसको तैयार कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी हमारी ये फ्रिल बन गई है। हमने फ्रिल अपनी तैयार कर ली है। अब इसके ऊपर हम पाइपिंग लगा देते हैं। पाइपिंग को हमें हल्का हल्का सा खींचना है। ये देखिए पाइपिंग हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको इस साइड में पलट लेते हैं और अंदर की साइड को एक्स्ट्रा फैब्रिक फोल्ड करते हुए इसके ऊपर एक सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, ये फ़्रॉक बनकर बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है और बहुत आसानी से आप इसको बना सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप हमने वीडियो में आपको बताया है। ये देख सकते हैं आप कितना प्यारा सा ये हमारा फ्रिल बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको ऐसे रखते हुए यहाँ पर हमें इस पर नेक के ऊपर रखना है और इस पर सिलाई लगा देनी है और नीचे से इसकी इस तरीके से शेप कर देनी है। नीचे का योक का आधा इंच के करीब हम फैब्रिक छोड़ देते हैं। ये देखिए, इस जगह से आधा इंच छोड़ देना है हमें नीचे की साइड से। अब इस पर दूसरी सिलाई हम पाइपिंग के ऊपर लगा देते हैं। ये इसका Angrakha style बन गया है बहुत आसानी से।
एक्स्ट्रा फ्रिल को हम कट कर देते हैं। अब हम दोनों शोल्डर एक साथ मिला लेते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे जब हम इसमें आर्म होल में पाइपिंग या स्लीव्स लगाएं तो ये साइड से खुलते नहीं हैं। अब हम इसका नीचे का बैक साइड का जो हमने पट्टी लगाई हुई थी रेब की, वो अंदर की साइड को फोल्ड करके उसके ऊपर एक सिलाई लगा देते हैं। दूसरी साइड का भी हम ऐसे ही अंदर की साइड को पट्टी को फोल्ड करते हुए उसके ऊपर सिलाई लगा देते हैं। ये देखिए हमारा ये नेक कितना प्यारा सा बनकर तैयार हो गया है। अब हमने घेर में अपने बारीक बारीक सी चुन्नटें डाल लेनी है। दोनों घेरे हमें सेम अपने ऐसे ही तैयार करने हैं। नीचे की साइड से हम इसको वन इंच फोल्ड कर देते हैं। अब हमने ये चुन्नटें डालकर तैयार कर लिया है, जो डिज़ाइनिंग पीस बनाया है ये इसमें पाइपिंग लगा लेते हैं। ये हमारी सीधी पाइपिंग है जिसको हमें एक साइड पर रख कर लगाना है, इसको खींचना नहीं है। दोनों पीस को हमें खींचना नहीं है, ढीले ढीला हाथ छोड़ते हुए इसको लगाना है। अब अंदर की साइड को इसको फोल्ड करते हुए एक सिलाई इसके ऊपर लगानी है। ऐसे ही हमें अपनी पूरी पाइपिंग लगाकर तैयार करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, पूरी पाइपिंग हमारी लगकर तैयार हो गई है। अब हमें इसमें ऐसे करते हुए यहाँ पर प्लेट्स डाल लेनी है और प्लेट्स डालकर इसका ऊपर का हिस्सा योक के बराबर हमें कर लेना है। ये देखिए हमारी कितनी प्यारी सी ये चुन्नटें डलकर तैयार हो रही हैं। हमें इसकी गहराई अंदर की साइड की प्लेट्स की टू इंच के या वन पॉइंट फाइव इंच के करीब डाल लेनी है और इसके बराबर इस पर कर लेना है इन चुन्नटों के बराबर। अब इसको हम इस पर रख कर सेट कर देते हैं।
इस साइड से भी हम इसको ऐसे ही सेट कर देते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारा ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। अब हम योक का पीस अपना लेते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। योक और घेरा एक साथ जोड़कर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए हमारा डिज़ाइन कितना प्यारा सा बनकर रेडी हो गया है। अब हमें बैक साइड का भी पीस अपने ऐसे ही लगाकर इसको तैयार करना है। चुन्नटों को सेट करते हुए बैक साइड का पीस हमें यहाँ पर लगा देना है। ये देखिए ये हमारी चुन्नटें डलकर तैयार हो गई हैं। अब हमें अपने फ्रंट के दोनों पीस मिला लेने हैं और फ्रंट के आर्म होल में हमें हल्की सी गोलाई इसमें कर देनी है। इससे आर्म होल की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। अब हमने ये पाइपिंग ली है। पाइपिंग को हमें ऐसे करते हुए इस पर बैक साइड पर हमें पाइपिंग लगानी है और हल्का हल्का सा खींचते हुए पाइपिंग को लगाना है। एक्स्ट्रा पाइपिंग हम कट कर देते हैं। फ्रंट साइड को इस पाइपिंग को हम पलटते हैं और सब फैब्रिक पाइपिंग के अंदर की साइड को ही हमें कर देना है और इस पर किनारे पर एक सिलाई लगा देनी है। नीचे वाली सिलाई को हमें इसी के नीचे की साइड को दाब देना है। ये देखिए हमारा आर्म होल बनकर कितना प्यारा हो गया है। इस साइड भी हम ऐसे ही पाइपिंग लगा लेते हैं। दोनों पाइपिंग हमने आर्म होल में लगा ली है। अब हम इसमें साइड की फिटिंग लगा लेते हैं। दूसरी साइड में भी हमें फिटिंग की सिलाई ऐसे ही लगा लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स कितना प्यारा सा हमारा ये Angrakha style में फ़्रॉक बनकर तैयार हो गई है। यहाँ पर हमें इसमें चार से पाँच ब्लैक बटन लगा लेने हैं और नीचे का फ्रिल भी आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा ये बन गया है। फ्रेंड्स हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। बेल आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और प्यारे प्यारे से डिज़ाइन लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय।